दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कल के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी के क्या लेवल्स रहने वाले हैं और क्या कहाँ पे हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, कहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं, एंट्री कहाँ पे ले सकते हैं, स्टॉप लॉस कहाँ पे लगा सकते हैं, सारी की सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें दोस्तों। वीडियो को एंड तक देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपको एक एक पॉइंट में समझाने वाला हूँ कहाँ पे एंट्री लेना है, कहाँ पे एग्जिट करना है और कहाँ पे प्रॉफिटेबल ट्रेड लेना है आपको, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिए आप। देखिए बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया हुआ है, ट्रेडिंग व्यू का एप्लीकेशन है और यहाँ पे 15 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगाया हुआ है। और बैंक निफ्टी के चार्ट में मैंने कल के एनालिसिस वीडियो में बताया था कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही है, ट्रेंड लाइन बना के दिखाया था और टेलीग्राम पे भी मैंने ये अपडेट दे दिया था ट्रेंड लाइन के बारे में। तो ये ट्रेंड लाइन जैसे ही मैंने बना के दिखाया था बिल्कुल वैसे ही बैंक निफ्टी ने ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट किया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न जैसा बन रहा है। ट्रायंगल पैटर्न भी मैंने आपको बताया था वीडियो में, इससे पहले के एनालिसिस वीडियो में ट्रायंगल पैटर्न भी मैंने आपको बताया था। ये देखिए यहाँ पे ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था और मैंने आपको ये वीडियो में बता दिया था। तो बिल्कुल बैंक निफ्टी ने आज इस ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद देखिए अपसाइड का रैली दिखाया हमें बैंक निफ्टी ने आज के दिन में। मैंने बोला था कि ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट होगा तो बैंक निफ्टी अपसाइड रैली दिखा सकती है, लेकिन मैंने ये भी बोला था कि अपसाइड के लिए आप ज़्यादा टारगेट लेके मत चलेगा क्योंकि अपसाइड ज़्यादा टारगेट बैंक निफ्टी नहीं ले सकती है, डाउन साइड ज़्यादा टारगेट बन रहे हैं। तो बिल्कुल बैंक निफ्टी ने आज के दिन में आप देख सकते हो ज़्यादा अपसाइड का टारगेट नहीं दिया है। यहाँ पे बैंक निफ्टी साइडवेज ही चल रही थी। एक छोटा सा बड़ा टारगेट देने के बाद बैंक निफ्टी पूरा दिन साइडवेज ही चलती रही। ये सारी एनालिसिस दोस्तों मैं लाइव मार्केट में आपको बताती रहती हूँ टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो आज भी टेलीग्राम पे मेंबर्स ने अच्छा खासा प्रॉफिट किया है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं लाइव मार्केट में अपडेट देती रहती हूँ टेलीग्राम, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बना रहे हैं लोग, ऐसा जैसे कि आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे। जैसे ही मार्केट से कुछ भी अपडेट मुझे दिखाई देता है तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट दे देती हूँ और मेंबर्स को बहुत ही फ़ायदा हो रहा है हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देखिए यहाँ पे एक साइडवेज मार्केट चल रहा था आज पूरा दिन और थोड़ा सा अपसाइड रैली देखा कि बैंक निफ्टी साइडवेज चल रहा था। आप साइडवेज मार्केट को आप यहाँ पे बॉक्स में बिठा दीजिए। बॉक्स में बिठाने के बाद जैसे ही बॉक्स का ब्रेकआउट होगा या ब्रेकडाउन होगा तो एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल जाएगा बैंक निफ्टी में।
समझ लीजिए दोस्तों, कल के दिन बैंक निफ्टी अगर फ्लैट ओपनिंग होके या थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग होके यहाँ पे ओपन होती है तो यहाँ पे जैसे ही रेजिस्टेंस के पास यहाँ पे एक बुलिश कैंडल बनाती है बैंक निफ्टी, तो हमें बुलिश कैंडल के क्लोज होने का वेट करना है 15 मिनट का। जैसे ही बुलिश कैंडल को दूसरी या तीसरी कैंडल अप साइड ब्रेक करेगी तो हम यहाँ पे सी साइड बैठ सकते हैं। हमारा पहला जो टारगेट होने वाला है 40,000 का लेवल, जो मैंने कल के वीडियो में भी बताया था, बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहा है और ये लेवल कल के लिए भी अच्छा रेजिस्टेंस बन के निकल के आने वाला है। तो यहाँ तक के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं बैंक निफ्टी में। अगर बैंक निफ्टी प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाने की कोशिश करती है तो हमें 40,000 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं कल के दिन में। और यहाँ पे 40,000 का लेवल भी अगर बैंक निफ्टी ब्रेक कर जाती है और फिर प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाने की कोशिश करती है तो आप यहाँ पे लॉट साइज बढ़ा सकते हैं। और ऊपर के जो लेवल निकल के आ रहे हैं दोस्तों, वो लेवल अभी तक के मेरे एनालिसिस के हिसाब से 40,650 का जो लेवल है वो रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हो ऊपर 40,650 का जो लेवल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहा है। अगर बैंक निफ्टी 40,000 का लेवल ब्रेक कर जाती है, प्राइस एक्शन बना के फिर से ऊपर जाने की कोशिश करती है तो आप यहाँ तक का टारगेट अचीव कर सकते हो या फिर 1:2 का टारगेट आप अचीव करके प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अब मान लीजिए दोस्तों हमें पुट साइड कब जाना है, जब स्टॉप लॉस मैंने बताया नहीं, स्टॉप लॉस आपको 30 से 40 पॉइंट का नीचे लगाना है और ऊपर आप 1:2 का टारगेट अचीव कर सकते हो या फिर रेजिस्टेंस तक का टारगेट आप अचीव कर सकते हो। अब मान लीजिए बैंक निफ्टी कल के दिन समझ लीजिए फ्लैट ओपनिंग होके या थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होके इस तरह से बेरिश कैंडल बनाती है यहाँ पे कहीं पे, तो बेरिश कैंडल के क्लोज होने का वेट करना है। जैसे ही ये सपोर्ट को बेरिश कैंडल ब्रेक करेगी या दूसरी या तीसरी कैंडल इस सपोर्ट को ब्रेक करेगी, प्राइस एक्शन बना के नीचे आने की कोशिश करेगी, तो हम यहाँ पे पी साइड बैठ सकते हैं। पहला जो हमारा टारगेट होने वाला है ये वाला लेवल होने वाला है, जो ये बड़ी कैंडल का जो लो था वो हमारा टारगेट होने वाला है पहला, और दूसरा जो टारगेट है वो ये वाला लेवल होने वाला है, जो मैं लेवल आपको चार्ट में मार्क करके दिखा। पहला सपोर्ट जो बन के निकल के आ रहा है 39,425 का सपोर्ट है यहाँ पे, और दूसरा जो सपोर्ट बन के निकल के आ रहा है 39,340 का सपोर्ट है। ये दोनों ही सपोर्ट कल के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट निकल के आ रहे हैं कल के दिन के लिए। तो यहाँ पे जैसे ही एक बेरिश कैंडल बनेगी, बेरिश कैंडल का लो टूटेगा तो यहाँ पे आप पी साइड बैठ सकते हो और ये दोनों भी टारगेट आप अचीव कर सकते हो। ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा 40 से 50 पॉइंट का, 1:2 का टारगेट अचीव कर सकते हो या फिर सपोर्ट का टारगेट आप कर सकते हो।
ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा 30 से 40 पॉइंट का, नीचे आप टारगेट 1:2 का ले सकते हैं या फिर सपोर्ट तक का टारगेट आप अचीव कर सकते हैं। अब मान लीजिए दोस्तों कल के दिन बैंक निफ्टी अगर गैप अप ओपनिंग होकर एक बुलिश कैंडल बनाती है इस तरह से, तो बुलिश कैंडल के क्लोज होने का वेट करना है 15 मिनट का। जैसे ही 15 मिनट की कैंडल को दूसरी या तीसरी कैंडल ब्रेक करेगी तो हम सी साइड बैठ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्राइस एक्शन बनने का वेट ज़रूर कीजिएगा 40,000 के आसपास। यहाँ पे आप छोटा सा टारगेट 40,000 तक का अचीव कर सकते हैं, लेकिन अगर 40,000 को भी तोड़ के निकलती है बैंक निफ्टी तो प्राइस एक्शन बनने का वेट कीजिएगा। जैसे ही प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाने की कोशिश करती है तो आप 1:2 का टारगेट अचीव कर सकते हो, या फिर जो मैंने ऊपर का रेजिस्टेंस लेवल बताया वहाँ तक का टारगेट आप अचीव कर सकते हो। जो रेजिस्टेंस मैंने बताया 40,650 का, वहाँ तक का टारगेट आप अचीव कर सकते हो, या फिर 1:2 का टारगेट आप अचीव कर सकते हो। अब मान लीजिए दोस्तों बैंक निफ्टी कल के दिन समझ लीजिए यहाँ पे कहीं पे ओपन हो जाती है, गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, एक बेरिश बुलिश कैंडल बनाती है यहाँ पे एक सपोर्ट के आसपास, तो हमें बुलिश कैंडल के क्लोज होने का वेट करना है 15 मिनट का। जैसे ही बुलिश कैंडल क्लोज होके यहाँ पे दूसरी या तीसरी कैंडल बुलिश कैंडल के हाई को ब्रेक करेगी तो हम यहाँ पे सी साइड बैठ सकते हैं। पहला जो हमारा रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है, ये वाला लेवल निकल के आ रहा है, वो है 39,613 का लेवल। और यहाँ पे दूसरा जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो ये लेवल निकल के आ रहा है जहाँ पे बैंक निफ्टी ने आज के दिन क्लोजिंग दिया है 39,754 का लेवल, जो बहुत ही मजबूत रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहे हैं कल के लिए। तो ये सारे के सारे लेवल आप बैंक निफ्टी के चार्ट में मार्क करके रख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहे हैं बैंक निफ्टी में कल के लिए। अब मान लीजिए दोस्तों बैंक निफ्टी कल के दिन यहाँ पे कहीं पे ओपन हो जाती है, बुलिश कैंडल बनाती है, तो हमें बुलिश कैंडल के क्लोज होने का वेट करना है। जैसे ही बुलिश कैंडल क्लोज होगी दूसरी या तीसरी कैंडल उसे ब्रेक करेगी तो हम यहाँ पे सी साइड बैठ सकते हैं। पहला हमारा टारगेट ये वाला लेवल होने वाला है, दूसरा हमारा टारगेट ये वाला लेवल होने वाला है जहाँ पे बैंक निफ्टी ने आज के दिन में हाई लगाया है, और तीसरा जो हमारा टारगेट है ये 40,000 का टारगेट होने वाला है जहाँ पे एक मजबूत रेजिस्टेंस कल के लिए बैठे हुए हैं। तो ये था दोस्तों बैंक निफ्टी का एनालिसिस। अब देख लेते हैं निफ्टी में क्या एनालिसिस बन के निकल के आ रहा है। देखिए दोस्तों कल के दिन में जो एनालिसिस मैंने बताया था, एनालिसिस वीडियो में जो मैंने बताया था वैसे ही बैंक निफ्टी ने आज परफॉर्म किया है। मैंने बोला था कि ट्रायंगल पैटर्न अगर ब्रेक करेगा बैंक निफ्टी तो यहाँ पे अपसाइड ज़्यादा मूवमेंट के लिए आप मत जाइएगा, और बिल्कुल बैंक निफ्टी ने ज़्यादा मूवमेंट नहीं दिया है जैसे कि आप देख पा रहे हो। ये जो भी वीडियो मैं बनाती हूँ दोस्तों सिर्फ आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाती हूँ। आप जो भी रियल मनी में ट्रेड लेते हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की एडवाइस पे ही लीजिए। मैं यहाँ पे कोई टिप्स नहीं दे रही हूँ आपको, मैं सिर्फ सारे के सारे वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाती हूँ। तो चलिए अब देख लेते हैं निफ्टी में क्या लेवल निकल के आ रहे हैं कल के लिए। दोस्तों निफ्टी बैंक निफ्टी की स्ट्रेटेजीज की वीडियोस भी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी, आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। सारे के सारे वीडियोस बहुत ही अच्छी वीडियोस हैं, इससे आपको अच्छी नई नई स्ट्रेटेजी सीखने को मिलेगी और आप एक प्रॉफिट अच्छा खासा कर सकते हो। स्ट्रेटेजीज की वीडियोस नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, सारे के सारी वीडियो आपको वहाँ पर मिल जाएगी। निफ्टी में भी देखिए दोस्तों कल के लिए कल के वीडियो में मैंने बताया था ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट हो रहा था और ट्रायंगल पैटर्न का निफ्टी में भी ब्रेकआउट हो चुका है आज के दिन में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे निफ्टी ने भी साइडवेज मूवमेंट दिखाया है एक अच्छा ब्रेकआउट देने के बाद, और यहाँ पे साइडवेज चलने के बाद निफ्टी भी आज क्लोजिंग दिया है 17,653 के आसपास। तो निफ्टी को आप एक बॉक्स पैटर्न में यहाँ पे बॉक्स पैटर्न बना के रख दीजिएगा निफ्टी को इस तरह से। जैसे ही निफ्टी अपसाइड ब्रेकआउट देगी या डाउन साइड ब्रेकडाउन देगी तो हम यहाँ पे अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है निफ्टी में भी। मान लीजिए दोस्तों निफ्टी कल के दिन फ्लैट ओपनिंग होके या थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होके नीचे आने की कोशिश करती है तो हमें इस लेवल के ब्रेक होने का वेट करना है। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता है निफ्टी में तब तक आपको कोई भी पी साइड एंट्री नहीं लेना है। जैसे ही ये लेवल ब्रेक होगा तो निफ्टी एक अच्छा मूवमेंट डाउन साइड दिखा सकती है कल के दिन के लिए। जो लेवल मैं बता रही हूँ वो है 17,616 का लेवल। ये लेवल ब्रेक होने के बाद निफ्टी एक अच्छा खासा मूवमेंट डाउन साइड दिखा सकती है। प्राइस एक्शन बनने का बिल्कुल वेट कीजिएगा। जैसे ही प्राइस एक्शन बन के निफ्टी फिर से नीचे आने की कोशिश करती है तो आप यहाँ पे पीई साइड बैठ सकते हैं। ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा 40 से 50 पॉइंट का। पीई साइड आप बैठ सकते हैं। पहला जो आपका टारगेट होने वाला है ये वाला लेवल होने वाला है, दूसरा जो टारगेट ये वाला लेवल होने वाला है। जो लेवल मैं आपको मार्क करके दिखा देती हूँ चार्ट में। पहला जो सपोर्ट बन के निकल के आ रहा है निफ्टी में यहाँ पे 17,550 का, और दूसरा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है 17,530 का लेवल। ये दोनों ही लेवल सपोर्ट के जैसे काम करने वाले हैं कल निफ्टी में। तो ये दोनों ही लेवल को आपको चार्ट में मार्क करके रख लेना है। और अगर ये दोनों लेवल को निफ्टी ब्रेक कर जाती है तो हमें यहाँ पे तीसरा लेवल जो देखने को मिलने वाला है वो ये वाला लेवल है, जहाँ से निफ्टी ने रिकवरी दिखाई थी। वो लेवल हमारे लिए एक सपोर्ट के जैसे काम करेगा। वो लेवल बन के निकल के आ रहे हैं दोस्तों यहाँ पे 17,480 का लेवल है। ये भी एक मजबूत सपोर्ट बन के निकल के आ रहा है। अगर ये दोनों लेवल को निफ्टी ब्रेक कर जाती है तो हमारा तीसरा जो सपोर्ट बन के निकल के आ रहा है 17,480 का लेवल। अब मान लीजिए दोस्तों कल के दिन निफ्टी समझ लीजिए गैप अप ओपनिंग हो जाता है, यहीं पे कहीं पे ओपनिंग हो जाता है और यहाँ पे समझ लीजिए बुलिश कैंडल बनता है, यहाँ पे रेजिस्टेंस के आसपास बुलिश कैंडल बनता है, तो रेजिस्टेंस के ब्रेक होने का वेट कीजिएगा। जैसे ही निफ्टी रेजिस्टेंस को ब्रेक कर जाती है, यहाँ पे दूसरे या तीसरे कैंडल ब्रेक होने के बाद यहाँ पे ग्रीन कैंडल बननी चाहिए दोस्तों, रेड कैंडल क्रिएट नहीं होनी चाहिए, ये बात का ध्यान रखिए। जैसे ही यहाँ पे ग्रीन कैंडल रेजिस्टेंस को ब्रेक कर जाती है तो हम यहाँ पे सी साइड बैठ सकते हैं। ऊपर आपका टारगेट 1:2 का हो जाएगा, नीचे आपका 40 से 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस हो जाएगा। 1:2 का टारगेट आप अचीव कर सकते हैं या फिर इस रेजिस्टेंस तक का टारगेट आप अचीव कर सकते हैं। निफ्टी में जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है ऊपर के लिए वो है 17,765 का पहला रेजिस्टेंस है। दूसरा जो रेजिस्टेंस है 17,800 का लेवल, जो बहुत ही मजबूत रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहा है कल के लिए निफ्टी में।
अब मान लीजिए दोस्तों निफ्टी कल के दिन गैप अप, थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग होकर बेरिश कैंडल बनाती है इस तरह से, तो 15 मिनट की बेरिश कैंडल के क्लोज होने का वेट कीजिएगा। जैसे ही 15 मिनट की बेरिश कैंडल नीचे की तरफ ब्रेक होगी, दूसरी या तीसरी कैंडल उसे ब्रेक करेगी, तो हम यहाँ पे पी साइड बैठ सकते हैं। हमारा पहला जो टारगेट निकल के आ रहा है वो ये वाला लेवल हो सकता है 17,616 का लेवल। दूसरा टारगेट मैंने यहाँ पे बताया हुआ है आपको, और तीसरा हमारा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो ये वाला लेवल हो सकता है। तो यहाँ तक के टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं अगर निफ्टी पी साइड आने की कोशिश करती है तो। अब मान लीजिए दोस्तों निफ्टी कल के दिन समझ लीजिए बड़ा गैप अप ओपनिंग हो जाता है, यहीं पे कहीं पे गैप अप ओपनिंग हो जाती है यहाँ पे, और यहाँ पे एक बेरिश कैंडल बनाती है, तो हम यहाँ पे बेरिश कैंडल के क्लोज होने का वेट करते हैं, वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पे जैसे ही बेरिश कैंडल को दूसरे या तीसरी कैंडल नीचे की तरफ ब्रेक करेगी तो हम यहाँ पे पी साइड बैठ सकते हैं। और हमारा पहला जो टारगेट होने वाला है ये वाला सपोर्ट होने वाला है 17,688 का, और यहाँ पे दूसरा जो हमारा टारगेट होने वाला है 17,616 का। ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा 30 से 40 पॉइंट का। नीचे आप 1:2 का टारगेट ले सकते हो या फिर सपोर्ट का टारगेट आप अचीव कर सकते हो। अब मान लीजिए दोस्तों निफ्टी गैप अप ओपनिंग हो जाती है, यहीं पे कहीं पे गैप अप ओपनिंग होके यहाँ पे बुलिश कैंडल बनाते हैं, तो बुलिश कैंडल के क्लोज होने का वेट कीजिएगा। जैसे ही निफ्टी बुलिश कैंडल को ऊपर की तरफ ब्रेक करेगी हम यहाँ पे सी साइड बैठ सकते हैं। सी साइड बैठने के बाद हमारा पहला टारगेट ये वाला लेवल होने वाला है जो मैंने आपको बता दिया है, और दूसरा जो हमारा रेजिस्टेंस है वो ये 17,800 का लेवल होने वाला है। यहाँ तक के निफ्टी कल के लिए टारगेट दिखा सकती है अगर एक बुलिश कैंडल यहाँ पे बनाती है तो। अगर निफ्टी कल के दिन बड़ा गैप अप ओपनिंग हो जाती है, समझ लीजिए इस रेजिस्टेंस के पास ओपन हो जाती है, तो हमें बेरिश कैंडल के बनने का वेट करना है। जैसे ही बेरिश कैंडल इस लेवल के आसपास बनती है तो हमें यहाँ पे बेरिश कैंडल के क्लोज होने के बाद यहाँ पे दूसरे या तीसरी कैंडल जैसे ही बेरिश कैंडल को ब्रेक करेगी नीचे की तरफ, तो हम यहाँ पे पी साइड बैठ सकते हैं। पहला जो हमारा लेवल होने वाला है ये वाला लेवल होने वाला है 17,688 का। दूसरा हमारा लेवल हो जाएगा 17,660 का। ऊपर आपका स्टॉप लॉस 40 से 50 पॉइंट का हो जाएगा। आप 1:2 का टारगेट अचीव कर सकते हो या फिर सपोर्ट का टारगेट आप अचीव कर सकते हो। अगर आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना आता है तो आप सपोर्ट का टारगेट भी अचीव कर सकते हो, अगर नहीं आता तो 1:2 का टारगेट लेके आप निकल सकते हो। तो ये थे दोस्तों निफ्टी और बैंक निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल जो कल के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहे हैं। सारे के सारे लेवल को आप अपने चार्ट में मार्क करके रख लीजिए, सारे लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है कल के लिए। वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए दोस्तों। आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए आपके लिए, और आपको सिखाने के लिए भी मुझे मोटिवेशन मिल जाए दोस्तों। तो आप ज़रूर वीडियो में मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोज़ आपको मिलते रहें। Thank you so much दोस्तों।